देखिए राकेश जी, अभी मैंने आपको सुपर फार्मूला फॉर सिनेरियो को लगाकर दिखाया था कि मार्केट के डायरेक्शन का हम कैसे पता लगा सकते हैं, बट इसमें कुछ एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो है मार्केट का फॉर्मेट। ओके, चार्ट का फॉर्मेट। अब देखिए मैं चार्ट का फॉर्मेट आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि सुपर फार्मूला फॉर सिनेरियो को लगा के आपने चार्ट के फॉर्मेट को भी आपने ड्रॉ किया है तो 100% की एक्यूरेसी मार्केट से आप निकाल सकते हैं। काफ़ी क्लियर आपको मार्केट का डायरेक्शन दिखने वाला है, काफ़ी क्लियर तरीके से आप अपना stop loss, target, entry decide कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं यहाँ यहीं से प्रीवियस डे के पैटर्न से ही फॉर्मेट को ड्रॉ करके चलता हूँ, ठीक है। तो देखिए मैंने प्रीवियस डे के पैटर्न एंड जो ये फ्राइडे का पैटर्न था, इन सभी को मैंने एक फॉर्मेट इनका तैयार कर लिया है। और अब देखो मैं इसको थो-, थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूँ कि किस प्रकार से ये फॉर्मेट काम करते हैं। फॉर्मेट यानी ओनली फॉर्मेट देखना है, उसमें कुछ लेवल्स वगैरह ड्रॉ नहीं करने हैं, ओनली फॉर्मेट देख के ही आप मार्केट के डायरेक्शन का एनालिसिस कर सकते हैं। क्योंकि ये फॉर्मेट जो होते हैं रिटेलर, बिगनर के और ऑपरेटर, यानी जो, अ, ट्रैप करता है ऑपरेटर, ओके, तो उसके बिल्कुल यहाँ पर ये कॉल फोन कौन आ रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अब देखिए साफ देखिए आप, यहाँ पे एक सपोर्ट है, ये रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट है, ये रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट है, ये रेजिस्टेंस, सपोर्ट, रेजिस्टेंस, सपोर्ट। अब ध्यान से देखना है यहाँ पे आपको, ये जो सपोर्ट बना है, ये जो सपोर्ट बना है, ये रेजिस्टेंस बना है। अब ये जो नया रेजिस्टेंस बना है इस रेजिस्टेंस के नीचे बना है, और इससे पहले मार्केट में जो गैप अप ओपनिंग हुई है वो भी यहाँ पर पिछले रेजिस्टेंस से नीचे हुई है, ओके। और उसके बाद में जो सपोर्ट, और उसके बाद में जो ये सपोर्ट मिला है वो सपोर्ट भी पिछले सपोर्ट से नीचे बन रहा है। यहाँ तक तो मार्केट एक डाउन डायरेक्शन में जा रहा है, जिस पर हम कंफर्मेशन ले सकते हैं सुपर फार्मूला फोर सिनेरियो को लगाकर, ठीक है। अब ये सुपर फार्मूला फोर सिनेरियो अभी मैंने आपको बताया कि मार्केट का सिनेरियो हमको चेक करना होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए मार्केट में एक नया सपोर्ट बना और उसके बाद में मार्केट ने रेजिस्टेंस बनाया। अब ये रेजिस्टेंस भी पिछले रेजिस्टेंस से नीचे है, ठीक है। तो ये आकृति आप देखिए, ये आकृति मार्केट की साइकोलॉजी को बताती है, ट्रेडर्स के साइकोलॉजी को हमें बता रही है कि मार्केट का डायरेक्शन आगे क्या रहने वाला है। अब देखो यहाँ पर सपोर्ट मिलता है, सपोर्ट इस प्रीवियस सपोर्ट से ऊपर मिल जाता है, सब कुछ यहाँ पर बदलने वाला है, ठीक है।
तो यही आकृति है। ऐसे ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर है। यदि मैं बात करूँ तो ये देखिए एक हेड है और ये दो शोल्डर है और बिल्कुल उल्टा बना है और डाउन ट्रेंड के बॉटम में बना है। इस ये एक रिवर्सल का संकेत होता है, ठीक है।